So hey guys welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज की वीडियो में हम बात करेंगे bitcoin के बारे में। चलेंगे bitcoin के चार्ट पर स्टडी करेंगे प्राइस एनालिसिस कैसे मूव कर रहा है प्राइस और मार्केट कैसे बिहेव कर सकती है अकॉर्डिंगली। प्लस मैं बात करूंगा कुछ तीन चार ऐसे कॉइन्स के बारे में जो आपको क्यूमुलेट करके रखने चाहिए। और येस, अगर आप इनको लॉन्ग टर्म में क्यूमुलेट करें, मतलब बेसिकली 2022 के क्वार्टर टू तक, तो आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। तो उनकी मैं बात करूँ करने वाला हूँ। सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोशिश करें को वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। यस, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें, क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और जो हमारा कंटेंट है वो प्रमोट होता है। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। सो, सीधा शुरू करते हैं। सो, कल से लेके अब तक bitcoin ने बेसिकली 1.36% से एक अपवर्ड मोमेंटम दिखाया, 47,300 पे ट्रेड कर रहा है। एंड देखने को मिला कि लास्ट 24 आवर्स में देखें तो ऑल्ट्स ने रिकवरी की है। इवन अगर हम लास्ट सेवन डेज़ में देखें तो ऑल्ट्स ने काफ़ी नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं, काफ़ी डिप में थे, लोगों ने बाई किए हैं ऑल्ट्स। एंड अगर मैं बात करूं bitcoin के प्राइस एक्शन की, तो हम चलते सीधा bitcoin के चार्ट पे। और मैंने आपको कल जैसे कि बताया था, ये हम कल यहाँ पे थे, इस एरिया से प्राइस मैंने आपको बोला था रिजेक्ट हो सकता है एंड प्राइस इस जोन से रिजेक्ट हो गया। एंड अब जो है एंटर हुआ था इस जोन के ऊपर, क्लोजिंग हुई थी, बट अगेन क्लोजिंग इसके नीचे हुई है, जो है 530 भी 930 भी। एंड अब जो मेजर सपोर्ट लेवल है जो मैं देख रहा हूँ वो है रहने वाला है हमारा 47,000 का। 47,000 से लेके 47,066 लगा लो, 20 मूविंग एवरेज है जो है। अगर डेली में हम इस जोन के ऊपर क्लोजिंग करके 48,300 के ऊपर क्लोजिंग करें कल, क्योंकि आज संडे है एंड आपको देखने को मिलने वाला है कि कल वीकली क्लोजिंग है, तो वीकली क्लोजिंग अगर 48,300 के ऊपर रहती है तो एक बहुत अच्छा स्टेप रहने वाला है। अदरवाइज़ एक अच्छा सपोर्ट लेवल 47,000 मेंटेन रहना चाहिए, तो उसकी तरफ मेरा ध्यान ज़्यादा है। बाकी आपको चार्ट्स वगैरह टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अब अगर मैं कुछ बात करूँ कुछ ऐसे कॉइन्स के बारे में जिनका ध्यान देना है आप सबको, क्योंकि इस साल जैसे हमको एक तरह से देखने को मिलते हैं, एक कैटेगरीज ऑफ कॉइन ग्रो करते हैं, ठीक है ना। लास्ट ईयर हमने क्या देखा, मीम कॉइन्स का बूम था, ठीक है, उसके बाद मेटावर्स का था, गेमिंग का था, डीफाई का था, सेक्शंस सेक्टर्स थे अलग अलग। पर इस साल <clears throat> जो है एक ऐसा सेक्टर है जो कि हमको देखने को मिला कि जो जेड के रोलअप अनाउंस हुआ था, हमको देखने को मिला मैटिक का, उनका जो है जेड के कॉइन्स हैं जो जेड के रोलअप के अंडर आते हैं, स्केलिंग सोल्यूशंस बेसिकली अगर हम बोलें एथीरियम के, तो उनका बहुत बड़ा रोल होने वाला है मार्केट में, क्योंकि ऑब्वियसली जो एथीरियम है लोग उसको प्रेफर इसलिए नहीं करते एज अ पेमेंट मेथड या उसको किसी भी चीज़ में, क्यों? क्योंकि उनकी जो गैस फीस है बहुत ज़्यादा है। एंड अब जो पॉलीगॉन ब्लॉकचेन है, इवन एनएफटी की मिंटिंग्स के लिए वो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि जो लोग हैं क्या कर रहे हैं, अगर एक एनएफटी एथीरियम ब्लॉकचेन पे फिफ्टी डॉलर्स का भी खरीदते हैं तो उनको hundred hundred dollars, two hundred dollars, three hundred dollars gas fee देनी पड़ती है उसको मिंट करवाने के लिए। तो इसकी वजह से जो है जेड के रोलअप्स हैं, उनका जो हमको है एक प्रमोशन देखने को मिलने वाला है, उनका एक प्राइस में एक अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है इस ईयर। तो मैं बोलूँगा मूविंग इनटू 2022 एंड 2023 कुछ ऐसे जेड के रोलअप कॉइन्स जो आपको ध्यान में देने हैं, उनकी मैं बात करने वाला हूँ। नंबर वन पे मैं लूँगा, अगर हम वैसे बात करें मैटिक की, मैं बाद में बात करूँगा, मैटिक तो है ही, बट हाँ एक लूप रिंग है, लूप रिंग एल आर सी मैंने आपको उस दिन भी बताया था एंड 2.07 पे चल रहा है करंटली, लोस पे 1.95 रहा है और हाई पे 2.13 रहा है लास्ट 24 आवर्स में। अगर हम इसकी लॉन्ग टर्म हिस्ट्री देखें तो लास्ट 30 डेज़ में हमको ये 1.64 जाता हुआ देखने को मिला है लोएस्ट पॉइंट पे। तो मैं बोलूँगा इसको जो है नीचे के एरियाज़ में अकुमुलेट ज़रूर करें आप अगर डिप आती है। हाईएस्ट पॉइंट दो महीने पहले था 3.83 डॉलर्स का, अभी उससे अभी ऑलमोस्ट 46% डाउन है। अगर मैं इसको लास्ट थ्री मंथ्स में देखूं तो कोई ऐसी सपोर्ट, कुछ ऐसा लेवल जहाँ पे इसको अक्यूमुलेट किया जा सकता है वो है 1.9 का एरिया। एंड मैं बोलूँगा अगर ये 1.9 से लेके 1.95 के एरिया में आता है, कुछ पार्ट्स बाइंग वहाँ पे हो सकती है एंड उसके बाद कुछ पार्ट्स बाइंग आपकी हो सकती है नियर अबाउट, अगर उसके नीचे आता है तो, तो आप देख सकते हो इसको 1.7 के अराउंड या 1.8 के अराउंड। बट येस, अगर मैं बात करूँ 1.8 से लेके 1.9 का एक ऐसा एरिया होने वाला है जहाँ पे इसको अक्यूमुलेट करके रख सकते हो। ओवरऑल प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है, हमको देखने को मिलता है। एथीरियम बेस्ड cryptocurrency है, ठीक है ना, और जो है बेसिकली जेड के रोलअप में भी है, जो जेड के टेक्नोलॉजी यूज़ करेगी। आने वाले टाइम में आपको अपग्रेड्स देखने को मिलने वाले हैं, जैसे ही जो हम मूविंग इनटू क्वार्टर टू 2022, जब मैटिक इस चीज़ को इम्प्लीमेंट ज़्यादा करेगा तब हमको देखने को मिलने वाला है जो है सारे जो है स्केलिंग सोल्यूशंस कॉइन्स अच्छे से पंप करने वाले हैं, बीइंग मैटिक सबसे ऊपर। तो ये जो है आपको प्रोजेक्ट ध्यान में रखना है। उसके बाद मैं बात करने वाला हूँ इम्यूटेबल की बात, I M I M X. तो इसका प्राइस करंटली 4.84 है, 1.97% से डाउन है लास्ट 24 आवर्स में। अगर हम इसकी हिस्ट्री की बात करें तो लास्ट 30 डेज़ में जो है इसका हमने लोएस्ट पॉइंट कौन सा देखने को मिला है, 3.94 और हाईएस्ट 7.01, ठीक है ना। तो कॉइन ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, ऑल टाइम हाई 9.50 है जो इसने एक महीने पहले बनाया है, 47% डाउन है करंटली, ऑलमोस्ट 48%। तो ये जो कॉइन है इसको मिस मत करना। मेरी बात सुनो, again not a financial advice, but मैं ये जो चीज़ें हैं अपने लिए खुद अपने पोर्टफोलियो का पार्ट है। देखो सारा पोर्टफोलियो नहीं है, पोर्टफोलियो का पार्ट है, कुछ कुछ पार्ट आप इसमें ले सकते हैं। तो अगर ये आपको Coin 3 की रेंज में मिलता है नियर अबाउट, यहाँ से नीचे चल जाए तो 3.9, 3.8 के अराउंड, तो इसने कुछ अच्छा अगर मैं यहाँ पे देख पाऊँ, बाकी चार्ट्स आपको अवेलेबल करा दूँगा, बट ये इसने फोर डॉलर्स के अराउंड कुछ अच्छा सपोर्ट देखने को मिला है। And on a longer term basis ये आपको बहुत अच्छे से देखने को मिलने वाला है। ये जो है एन एफ टीज़ का जो है basically first layer two scaling solution है for N F Ts on Ethereum. And हमको एक अच्छा खासा बेसिकली ये भी क्या बोलते हैं स्टार्क जेड के रोलअप टेक्नोलॉजी देखने को मिलने वाला है, जिसमें एथीरियम और Vitalik considers Ethereum to be all ऑल इन। तो ये बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है। ये कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो आपको ध्यान में देने हैं। अगला प्रोजेक्ट मैंने थोड़े दिन पहले, अगर आप हमारी वीडियोस देखते हैं, अगर आपने वीडियो देखी होगी, इस पर इन्वेस्ट किया होगा, तो ये प्रोजेक्ट है जो मेरे नज़र में काफ़ी ज़्यादा एक लो कैप जेम है। इसका नाम है जेड के स्वैप एंड ये zero point three seven one three पे है करंटली। अगर मैं बात करूँ इसकी ज़ीरो पॉइंट थ्री पे सपोर्ट अच्छी है, ठीक है ना। जो मेरे को करंटली स्टैट्स देखने को मिल रहे हैं इसकी ज़ीरो पॉइंट थ्री के ऊपर ये अच्छा खासा रहता है। इवन मैं इसको लास्ट वन ईयर में देखूँ तो इसने अपना एक लोएस्ट भी आपको देखने को मिलेगा, बहुत कम बनाए हैं। इवन <clears throat> अगर हम इसकी हिस्ट्री की बात करें लास्ट थर्टी डेज़ में भी ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री तक गया है। तो अगर ये आपको ज़ीरो पॉइंट थ्री से लेकर zero point three three, zero point three four या ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव पे भी मिलता है तो इसको अक्यूमुलेट कर लेना, क्योंकि ये जो कॉइन है ये वन ऑफ द बेस्ट मैं मानता हूँ जेड के टेक्नोलॉजी बेस्ड डेक्स्ट है, लेयर टू डिसेंट्रलाइज्ड एंड इसका ऑल टाइम हाई टेन मंथ्स पहले इसने बनाया था eleven point three seven dollars, ninety six percent down है। तो डेफिनेटली जैसे जेड के रोलअप्स पे आपको जो वॉल्यूम देखने को मिलने वाली है, ये एक ऐसा कॉइन है जो कि अक्यूमुलेट करके रखना है आपको, ठीक है ना। अगेन देखो यार, ये मेरी research है, अपनी research करनी बिल्कुल मत भूलें, ठीक है। I am not a financial advisor but yes मैं आपको अच्छे कॉइन, अच्छे प्रोजेक्ट्स जो आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। अगला है BONUS कॉइन्स है, जिन लोगों ने वीडियो यहाँ तक देख ली है उनके लिए इस पर अभी इन्वेस्ट मत करना, ठीक है। ये ऊपर हो गया है काफ़ी। बात कर रहा हूँ मैं सिस कॉइन की और ये वन पॉइंट टू सिक्स डॉलर्स पे करंटली ट्वेंटी एट परसेंट अप है, लोस पे zero point one, zero point nine one और हाई पे वन पॉइंट टू एट रहा है जो है हमको देखने को मिला है। अभी ट्रेड वॉल्यूम वगैरह सब कुछ ऊपर है और लास्ट थ्री मंथ्स में देखें तो अच्छा खासा ऊपर है। तो कौन सा लेवल है जहाँ मैं इसको कैलकुलेट करने की सोचूंगा? पॉइंट एट से लेके point nine, zero point eight dollars से लेके ज़ीरो पॉइंट नाइन डॉलर्स के बीच में मैं इसको देखूंगा कैलकुलेट करने का। एंड ये भी अगर मैं बात करूँ, हमारा full layer one and layer two blockchain solution है, ठीक है ना। ये भी हमारा जो है बेसिकली जेड के टेक्नोलॉजीज पे बेस्ड है, जेड के की स्टार्क टेक्नोलॉजी। तो इसको भी एक्यूमुलेट करना मत भूलना। प्लस अगर मैं इसका, हम अगर इसके लास्ट थर्टी डेज़ के जो देखें डंप में तो ये पॉइंट फोर पे गया था और अभी ये one point zero four, basically one point, अभी अगर मैं देखें वन पॉइंट टू एट, तो अच्छा खासा इसने रिटर्न दिया। अगर हम मैं बात करूँ इसकी, अगर हम इसको डंप में देखें तो ये नियर अबाउट पॉइंट फोर पे गया था एंड अच्छा खासा जो है इसने रिटर्न दिया है मैं कहूँगा। तो इसको जो है आप अक्यूमुलेट नीचे के लेवल्स पे कर सकते हैं। देखो अभी तो ये ऊपर आ गया है but yes it will be due for correction and जब ये करेक्शन के लिए नीचे आएगा तो कुछ लेवल्स जो मैं दे रहा हूँ आपको पॉइंट नाइन से लेके वन डॉलर के बीच में इसको कुछ पार्ट्स में इसकी बाइंग ज़रूर करना, ठीक है ना। बाकी यही थे सारे जो कॉइन्स हैं। कुछ ऐसे कॉइन्स हैं जो आपको मोस्ट प्रॉब्ली 2022 में बहुत अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। एंड यहीं तक थी ये video and I do hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों के साथ, उनको बताएं कैसे चला मार्केट में bitcoin को लेके एंड कौन से कौन सा कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी चैनल पे नए हैं, चैनल पे पहले भी हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स आपको सबसे पहले पता चले। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें एंड सी या।